आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, the question here given is that select the number that can replace the question mark in the following series 0, 2, 10, 30 question mark 130 222. तो यह क्वेश्चन मिसिंग नंबर का है, जिसमें कि हमारे पास नंबर का एक series दिया गया है और उसके एक प्लेस को क्वेश्चन मार्क कर दिया गया है। हमें उसी क्वेश्चन मार्क वाले प्लेस को एक अप्रोप्रिएट नंबर के साथ फिल करके और इस series को कंप्लीट करना है। तो आइए कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले तो क्या दिया गया है series, पहले हम उसे लिख लेते हैं। तो जो series दिया गया है वो कुछ इस तरीके से दिया गया है, जीरो, इसके बाद टू, टेन, थर्टी, इसके बाद हमें इस यहाँ पर क्वेश्चन मार्क किया गया है, हमें इस प्लेस को फाइंड आउट करना है। एंड इसके बाद दिया गया है one thirty and after, after that क्या है two two two, two hundred twenty two. तो आइए हम इसे करते हैं सॉल्व। सबसे पहले तो हम जीरो को हम क्या लिख सकते हैं, जीरो का क्यूब प्लस जीरो, तो जीरो का क्यूब का वैल्यू जीरो ही हो जाएगा, प्लस जीरो का मतलब जीरो प्लस जीरो का वैल्यू कितना आ जाएगा, जीरो। मतलब इसे हम इस तरीके से लिख सकते हैं। अगर टू की बात है तो टू को हम किस तरीके से लिख सकते हैं, इसे हम वन का क्यूब प्लस वन लिख सकते हैं। One plus one is equal to two ही आता है। अगर हम टेन की बात करें तो टेन को हम किस तरीके से लिख सकते हैं, टू का क्यूब प्लस टू, तो एट प्लस टू आ जाएगा और इसका वैल्यू टेन होता है। मतलब हाँ, इसे हम इस तरीके से लिख सकते हैं। थर्टी को हम किस तरीके से लिख सकते हैं, थ्री का क्यूब प्लस थ्री, मतलब ट्वेंटी सेवन प्लस थ्री हो जाएगा और इसका वैल्यू थर्टी होता है। अगर वन थर्टी की बात की जाए तो इसे हम किस तरीके से लिख सकते हैं, फाइव का क्यूब प्लस फाइव, क्योंकि यह हो जाएगा one twenty five plus five, मतलब वन थर्टी। इसे हम इस तरीके से लिख सकते हैं। अगर इसकी बात की जाए टू हंड्रेड ट्वेंटी टू की, तो इसे हम किस तरीके से लिख सकते हैं, सिक्स का क्यूब प्लस सिक्स, तो सिक्स का क्यूब का वैल्यू होता है two hundred sixteen plus six और इसे हम इस तरीके से लिख सकते हैं। तो हम यहाँ पर एक पैटर्न को देख रहे हैं कि यहाँ पर जो पैटर्न है वह जी मतलब कुछ इस तरीके से चला है, इस तरीके से इसे इस सीक्वेंस में अरेंज किया गया है कि पहला जो नंबर है वह ज़ीरो का क्यूब प्लस ज़ीरो है, दूसरा जो नंबर है वह एक का क्यूब प्लस एक है, फिर तीसरा दो का क्यूब प्लस दो है, फिर तीन का क्यूब प्लस तीन है। इसी तरीके से ये चलता जा रहा है, पांच का क्यूब प्लस पांच, फिर छह का क्यूब प्लस सिक्स। तो हम इसे अगर सही तरीके से अगर ऑब्जर्व करें तो हम यहाँ पर इसी पैटर्न को अगर हम आगे बढ़ाते जाएंगे तो इसके बाद जो अगला पैटर्न आएगा वह यह जो नंबर होगा वह नंबर क्या होगा, वह नंबर होगा फोर का क्यूब प्लस फोर। क्योंकि पहले जीरो का क्यूब प्लस जीरो हुआ है, फिर वन का क्यूब प्लस वन हुआ है, फिर टू का क्यूब प्लस टू हुआ है, फिर थ्री का क्यूब प्लस थ्री हुआ है, इसका मतलब फिर फोर का क्यूब प्लस फोर होगा। तो इसका फिर फिर कितना होता है वैल्यू, फोर का क्यूब होता है सिक्सटी फोर प्लस फोर, तो यह आ जाएगा सिक्सटी एट। मतलब यहाँ पर अगर हमें हमें इस क्वेश्चन मार्क वाले प्लेस को अगर हम हमें फिल करना है तो हम जिस नंबर से फिल करेंगे वह नंबर होगा 68। और किस तरीके से होगा इस पैटर्न को आप यहाँ पर देख देख सकते हैं, समझ गए होंगे। और यह जो कि हमारा आंसर कितना हो जाएगा 68, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है, जो कि बिल्कुल ही सही है, option A. I hope it is clear to you. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।